नमस्कार, जय माता दी सबको। स्वागत है आपका हमारे चैनल Astro Bani में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और आशा करते हैं कि आप सभी को हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आज हम बात करेंगे कि एक ऐसा मंत्र जो आप बोल सकते हैं अगर आप किसी को अपना दीवाना बनाना चाहते हैं। तो किसी व्यक्ति को, किसी लड़की को, किसी पुरुष को, और अगर आप उससे बेहद प्रेम करते हैं, उसे बेहद चाहते हैं और आप चाहते हैं कि वह अब आपका दीवाना हो जाए, तो उपाय जरूर कीजिएगा। किसी को अपने वश में करने के लिए, दीवाना बनाने के लिए, और खास कर कर देखिए हम ये चीज़ें बोल देते हैं कि अ, आप किसी को वश में कर सकते हैं या किसी को दीवाना बना सकते हैं, ये चीज़ें होती भी हैं, लेकिन ये हमारी थिंकिंग पर भी डिपेंड करती है। जैसे कि जो vashikaran है या जो वश में कर देने की जो चीज़ें होती हैं, जैसी हमारी सोच वैसा हमारा रिजल्ट। देखिए, अगर आप किसी को दिल से मोहब्बत करते हैं, किसी को आप दिल से चाहते हैं, आप उसका नुकसान नहीं चाहते हैं, जिंदगी भर उसे प्रेम करना चाहते हैं, कोई लालच नहीं है, कोई मंशा नहीं है आपके मन में, कुछ गलत सोच नहीं है, तो ऐसे में अगर आप वो चीज़ें करते हैं, उपाय करते हैं, तो इसका बहुत ही पॉजिटिव और बेटर रिजल्ट आपको दिखने को मिलता है। वहीं आप कुछ गलत नीयत से या कुछ गलत सोचते हुए अगर आप ऐसे कोई उपाय करते हो तो उसका गलत रिजल्ट ही आपको देखने को मिलता है। तभी हम आपको पहले ही कह देते हैं कि अगर आप प्रेम से जुड़ा हुआ कोई उपाय करते हैं, प्रेम प्राप्ति के लिए कोई भी उपाय करते हैं, तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिए, कोई लालच के बिना करें और आपका वो जो उपाय हो बिल्कुल सच्चा हो, विश्वास से करें और प्रेम सच्चा हो, सच्चे मन से उससे प्रेम करते हैं, विवाह करवाना चाहते हैं, जिंदगी भर का साथ चाहते हैं, तो आप उपाय कीजिए तो आपको जरूर रिजल्ट मिलेगा। तो बताते हैं कि आपने क्या उपाय करना है। रात को सोने से पहले, देखिए रात का समय एक ऐसा होता है जब हम अपनी दिनचर्या के बारे में सोचते हैं या हम किसी को पसंद करते हैं, हम किसी को लाइक करते हैं या प्रेम में हैं, तो उसके बारे में भी एक ऐसा समय होता है जब हम उसके बारे में ज़्यादा ख्याल आते हैं, उसके बारे में ज़्यादा सोचते हैं, तो वो रात का समय होता है जब वहाँ जहाँ हमें कोई डिस्टर्ब नहीं करता, जहाँ बहुत देर तक हम उसके बारे में सोचते हैं, तो वो एक ऐसा समय है जहाँ पर आप प्रेम प्राप्ति के लिए अगर कोई मंत्र बोलते हैं, उसको याद करते हुए, उसका नाम लेते हुए, तो उसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा आपको देखने को मिलता है। तो आपने क्या उपाय करना है आपको बताते हैं। पहले बताएंगे अगर आप अपनी कोई कुंडली दिखाना चाहते हैं, किसी समस्या का निवारण या उपाय चाहते हैं, तो स्क्रीन पर दिए गए इस नंबर पर व्हाट्सएप के जरिए हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं video की तरफ, आगे बढ़ते हैं, बताएंगे कि क्या उपाय आपने करना है। ये उपाय शुक्रवार के दिन से शुरू कीजिएगा, 21 दिन तक लगातार कीजिएगा। आपने सीधा लेट जाना है, जैसे भी आप लेटते हैं, तो सोने से बिल्कुल पहले उपाय करना है। ये नहीं कि आपने उपाय कर लिया उसके बाद आप कोई भी एक्टिविटी कर रहे हैं, उसके बाद आप कोई फोन चला रहे हैं, काम कर रहे हैं, नहीं, सोने से पहले उपाय करना, उसके बाद डायरेक्ट आपने सो जाना है, ताकि आपके अंदर भी वह एनर्जीज रहें, उपाय का, मंत्र का आपके अंदर असर रहे।
आपने क्या करना है, उस लड़के का या लड़की का नाम आपने अपने मन ही मन में तीन बार बोलना है और उसके बाद आपने मंत्र बोलना है ग्यारह बार और लगातार इक्कीस दिन तक आपने करना है। शुक्रवार के दिन से शुरू होकर रात के समय आपने वाले नाम बोलना है मन ही मन में तीन बार, उसके बाद मन ही मन में इक्कीस बार आपने मंत्र बोलना है। आपने मंत्र बोलना है ओम नमो मोहिनी देवी आदि रूपेणी मम वश्यकारिणी। दोबारा बोल देते हैं मंत्र, आपने बोलना है ओम नमो मोहिनी देवी आदि रूपेणी मम वशकारिणी। ये जो मंत्र है ये हम स्क्रीन पर भी शो कर देंगे, या फिर अगर आपको स्क्रीन पर शो नहीं हुआ तो आपको video के नीचे जो डिस्क्रिप्शन है उसके नीचे हम आपको लिख कर दे देंगे ताकि आपको पढ़ने में कोई भी तकलीफ ना हो। क्योंकि देखिए आपने मन ही मन बोलना है तो आपको ये मंत्र को याद करना है, तो इस मंत्र को अच्छे से आप चार पांच बार बोलेंगे तो आपको याद हो जाएगा। तो इस प्रक्रिया को लगातार शुक्रवार के दिन से शुरू होकर रात के समय इसको लगातार इक्कीस दिनों तक बोलना, आपका आकर्षण भी बढ़ेगा, पर्सनैलिटी भी बढ़ेगी। जिसके बारे में सोचकर, जिसके ख्याल देकर आप ये मंत्र बोलेंगे, नाम बोलकर आप ये मंत्र बोलेंगे तो आपका असर भी उस तक जाएगा। वाइब्रेशन कहते हैं ना, हमारी लव वाइब्रेशन उस तक पहुंच गई, हमने उसे याद किया और उसका कॉल आ गया। तो ऐसी चीजें भी हमारे साथ होंगी कि उस व्यक्ति को आपकी याद आएगी, वो व्यक्ति आपकी तरफ आकर्षित होगा। तो इस उपाय के साथ साथ कोशिश करें कि आप उससे मुलाकात ज्यादा करें, बातचीत ज्यादा करें। बातचीत नहीं हो रही है तो कोशिश करें कि उसके आसपास से गुजरे, आई कॉन्टेक्ट करने की कोशिश करें। तो ये जितना ज्यादा करेंगे इस उपाय के साथ साथ आपका असर आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। और दोबारा कह रहे हैं, किसी से सच्चा प्रेम है, किसी को अपनी जिंदगी में लाना चाहते हैं, किसी विवाह करवाना चाहते हैं, ट्रू लव है तो ही उपाय कीजिएगा। टाइम पास पर्पस के लिए उपाय कभी भी आपने कोई भी उपाय प्रेम से जुड़ा हुआ नहीं करना। इसी के साथ इस video को यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी video अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी video अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।